आप से पहले सिद्धार्था कोचिंग चलती थी उसने बच्चिचों की फीस जमा हुई थी ठीड़ क्लास पुरी कियो बगार और फीस लेकर प्रार हो गया है किस तरह से जानते हैं आप क्या पूरी अब अमला को चाहिए सिद्धार्था कोचिंग में पहले में पढ़ाता था उसके पशचात मैंने उनसे फीस का अपनी सैलरी कभी नहीं मागी मैंने यहां पर 24 जनवरी को जॉइन किया था 24 जनवरी से लेके 20 अक्टूबर तक मेरी कुल सैलरी बनी थी देड़ लाग रुपिया जब मैंने उनसे सैल अपनी सैलरी कोचिंग डालूंगा हमें परसंटेश कोई लेना देना नहीं है ऐसे स्तिति पर अपना समान जब लेके चले गए कंप्यूटर्स थे, कंप्यूटर्स लेके चले गए, कंप्यूटर्स के बच्चों के स्कुल फीज जमाओी थी 1,86,000 रुपया यह तोटल पैसा जो सिधार पांड़े के पास था वो सारा का सारा पैसा लेके गए सिवा हस्पिटल के बगल में अपनी कोचिंग डाला, दिवाली के पैसा उन्हें कोचिंग बंद कर दिया, फिर जब बच्चे हमारे पास आने लगे परिसान करने लगे, यह भी सिधार ता कोचिंग हो भी है, ता मैंने कोचिंग का नाम परिवर्थित करके प्रतन सिधार ता कि अपने संस्था वगेरा हमारी संस्तम कभी नहीं आएं, कम्प्यूटर जिन बच्चों को आप पहले सिधार ता कोचिंगा पढ़ाते थे, तो क्या वो बच्चे आपके यहां पढ़ रहे हैं, कि सब अचले गया बच्चे अब लगे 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 लिगे वगे लगे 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 15 से 20 बच्चे को आपके लेया हैं, आप 50 से 20 बच्चे अपने पास रख लिया था, उनके भविस्त को ना ख़राब होने बच्चे को रख जा ही करवाई उसके लमजह के विघसी बच्चे नजबादा नहीं किया तो क्योंकि बात यहwoman को मैं प क्याना में अबकर? निरनिस्टा